Hello students, welcome to MOS classes. आज हम सेवेंथ क्लास इंग्लिश NCERT के बुक An Alien Hand के चैप्टर नंबर सेवन चांदनी को रीड करेंगे। तो ये कहानी है अबू खान की और उसकी बकरी चांदनी की, यानी कि अबू खान की जो बकरी थी उसका नाम था चांदनी। तो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हमें ये तीन पॉइंट्स यहाँ पर दिए गए हैं। पहला पॉइंट है Abu Khan kept goats as pets, यानी कि अबू खान बकरियाँ पालता था। सेकंड पॉइंट है he loved his goats but they left him one by one, यानी कि अबू खान अपनी बकरियों से प्यार करता था लेकिन उसकी सभी बकरियाँ उसे एक एक करके छोड़कर चली गई। थर्ड पॉइंट है he bought a young pretty goat and called her Chandni, यानी कि अबू खान ने एक सुंदर छोटी सी बकरी को खरीदा और उसका नाम चांदनी रखा। इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि एक समय की बात है, एक बूढ़ा आदमी अल्मोड़ा में रहता था, उसका नाम अबू खान था और वह कुछ बकरियों को पाला करता था, यानी कि उस व्यक्ति ने, अबू खान ने कुछ बकरियाँ पाली थी और वह उन्हें कुछ मजाकिया नाम देता था, उन बकरियों को कुछ मजाकिया नामों से बुलाता था, जैसे कि कलुआ, मूंगिया या फिर गुजरी। और वह दिन के समय उन्हें घास चराने के लिए बाहर ले जाता था और उन बकरियों से अपने बच्चों की तरह बातें करता था, यानी वो बकरियों से ऐसे बातें करता था जैसे कि वो बकरियाँ उसके बच्चे हों। और रात के समय वह अपनी बकरियों को अपनी छोटी सी जो झोपड़ी थी, जो कुटिया थी, उसमें वापस ले आता था और उन सबके गले में रस्सी बाँध देता था। इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि बेचारा अबू खान अपनी बकरियों के मामले में थोड़ा अनलकी था, थोड़ा बदकिस्मत था। रात के समय उसकी बकरियों में से कोई एक अपनी रस्सी को खींच खींच कर तोड़ देती थी और पहाड़ पर जाकर गायब हो जाती थी। और यहाँ पर हमें यह बताया गया है कि जो पहाड़ी नस्ल की बकरियाँ होती हैं उन्हें पेड़ों से या खंभों से बांधा जाना अच्छा नहीं लगता, उन्हें अपनी आज़ादी बहुत अच्छी लगती है। यानी कि जो पहाड़ी नस्ल की बकरियाँ होती है उन्हें आज़ादी से घूमना अच्छा लगता है, बंधना, किसी बंधन में रहना उन्हें अच्छा नहीं लगता। और जो अबू खान की बकरियाँ थी वो बहुत ही अच्छी नस्ल की पहाड़ी बकरियाँ थी और उन्हें भी अपनी आज़ादी बहुत अच्छी लगती थी, उन्हें भी अपनी आज़ादी से बहुत प्यार था।
तो जब भी अबू खान की बकरियों को भागने का मौका मिलता तो वो पहाड़ की तरफ़ भाग जाती थी और उस पहाड़ी पर, उस पहाड़ पर एक बूढ़ा भेड़िया रहता था जो अबू खान की बकरियों को खा जाता था, मार डालता था। इसके बाद इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि जब भी अबू खान की कोई बकरी गायब हो जाती थी तो अबू खान उदास हो जाता था। उसे ये समझ नहीं आता था कि वो तो अपनी बकरियों को इतनी अच्छी घास खिलाया करता था, इतने अच्छे दाने खिलाया करता था और उनसे इतना प्यार भी करता था, तो फिर उसकी बकरियाँ पहाड़ पर क्यों भाग जाती थी और भेड़िए के द्वारा क्यों मारी जाती थी। उसे ये समझ नहीं आता था कि वो बकरियाँ क्यों भाग जाती थी पहाड़ की तरफ, और उसे ये लगता था कि कहीं बकरियाँ पागल तो नहीं है। उसे हैरानी होती थी इस बात पर कि मैं उनकी देखभाल करता हूँ, उनकी रक्षा करता हूँ, फिर भी वो पहाड़ की तरफ भाग जाती हैं और मारी जाती हैं। और कई बार अबू खान ये सोचता था कि क्या इन बकरियों को आज़ादी से प्यार है, लेकिन आज़ादी का मतलब है संघर्ष, मुश्किलें और मौत। और अबू खान इस रहस्य को, इस मिस्ट्री को सुलझा नहीं पा रहा था। इसके बाद इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि एक दिन जब अबू खान की सारी बकरियाँ उसे छोड़कर चली गई, तब अबू खान ने अपने आप से कहा कि अब मेरे घर में बकरियाँ नहीं आएँगी, मैं शायद कुछ सालों तक और जिंदा रहूँगा, पर मैं बकरियों के बिना ही जीऊँगा। लेकिन बेचारा अबू खान बहुत अकेलापन महसूस करता था और वो अपनी पालतू बकरियों के बिना नहीं रह सकता था, अपनी पालतू बकरियों के बिना नहीं जी सकता था। और बहुत जल्द अबू खान ने एक छोटी बकरी को खरीदा। उसने सोचा कि एक छोटी बकरी मेरे साथ ज़्यादा दिन तक रहेगी, वह जल्दी ही मुझसे प्रेम करने लगेगी और जो खाना मैं उसे दूँगा वो उस खाने से भी प्रेम करने लगेगी और वह कभी भी पहाड़ों में नहीं जाना चाहेगी। और यह सोचकर अबू खान खुशी से हंस पड़ा। इसके बाद इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि ये जो नई बकरी थी ये बहुत सुंदर थी और ये बर्फ की तरह सफ़ेद थी और इसके छोटे से सिर पर दो छोटे-छोटे सींग थे और इसकी जो आंखें थी वो लाल थी और चमकीली थी।
और ये जो छोटी सी बकरी थी, ये बहुत ही फ्रेंडली थी, यानी कि मिलनसार थी। और अबू खान इसे कहानियाँ सुनाया करता था और ये बकरी अबू खान की कहानियों को बहुत ध्यान से और बहुत प्यार से सुनती थी। और अबू खान इस बकरी को चांदनी कहता था। चांदनी यानी कि चाँद की रोशनी। और अबू खान अपने दोस्तों की कहानियाँ चांदनी को सुनाया करता था। अबू खान अपने उन दोस्तों की कहानियाँ चांदनी को सुनाता था जो अब मर चुके थे। इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि कई साल बीत गए और चांदनी अभी भी अबू खान के पास ही थी और अबू खान को इस बात का विश्वास था कि चांदनी उसे छोड़कर कभी भी आज़ाद और साफ हवा के लिए पहाड़ियों पर नहीं जाएगी। यानी कि अबू खान ये विश्वास करता था कि चांदनी कभी भी उसे या उसके घर को छोड़कर नहीं जाएगी। लेकिन अफसोस, अबू खान का यह सोचना एक गलती थी। इसके बाद यहाँ पर हमें ये तीन पॉइंट्स दिए गए हैं। पहला पॉइंट है कि दूसरी बकरियों की तरह चांदनी भी पहाड़ों को बहुत याद करती थी। और दूसरा पॉइंट है कि उसने अबू खान से कहा कि उसे आज़ादी मिलनी चाहिए। और तीसरा पॉइंट है कि जंगल में रहने वाले खतरनाक भेड़िए की कहानी भी चांदनी को डिस्करेज नहीं कर सकी, चांदनी का मनोबल नहीं तोड़ सकी। इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि चांदनी हर सुबह सूरज की रोशनी में नहाई पहाड़ियों की तरफ़ देखती थी और सोचती थी कि ये पहाड़ियाँ कितनी सुंदर लगती हैं और यहाँ से कितनी ताजी हवा बहकर आती है। और वो ये भी सोचती थी कि इन हरे भरे खेतों में दौड़ना कितना अच्छा लगता होगा। वह पहाड़ों की तरफ़ जाने के लिए दौड़ी, पर उसके गले की रस्सी ने उसे एक झटके के साथ रोक दिया। कितनी नफरत थी उसे उस रस्सी से। इसके बाद इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि चांदनी ने अबू खान के द्वारा लाई गई हरी घास को खाना बंद कर दिया था और अब चांदनी अबू खान द्वारा जो स्टोरी सुनाई जाती थी, जो कहानियाँ सुनाई जाती थी, अब वो अबू खान की उन स्टोरीज को, उन कहानियों को ध्यान से और प्यार से नहीं सुनती थी। और अब चांदनी की भूख मर गई थी, वो बहुत पतली हो गई थी और सारा दिन सूरज की रोशनी में नहाए पहाड़ों की चोटियों को वह देखती रहती थी।
अबू खान चांदनी के दुख को समझ नहीं पा रहा था। आखिरकार चांदनी ने ये निर्णय लिया कि वो अबू खान से खुलकर बात करेगी और चांदनी ने अबू खान से कहा कि कृपया मुझे पहाड़ों में जाने दीजिए, अगर मैं आपके इसी आँगन में रही तो मैं मर जाऊँगी। जब अबू खान को चांदनी की ये समस्या, ये दुख समझ में आया तो उसे बहुत दुख हुआ, वो काफ़ी नाखुश हो गया, अनहैप्पी हो गया। और वह मटका जिसमें अबू खान चांदनी के लिए नाश्ता लेकर आया था, वह मटका अबू खान के हाथ से छूट गया और बहुत सारे टुकड़ों में वो बिखर गया, यानी कि वो मटका हाथ से छूटा और टूट गया। इसके बाद अबू खान ने चांदनी से पूछा कि तुम मुझे छोड़कर क्यों जाना चाहती हो? चांदनी ने उत्तर दिया कि मैं पहाड़ों पर जाना चाहती हूँ। तब अबू खान ने चांदनी से पूछा कि जो खाना मैं तुम्हें देता हूँ, क्या तुम्हें वो खाना अच्छा नहीं लगता? मैं तुम्हें और ज़्यादा स्वादिष्ट खाना दूँगा और मैं तुम्हें एक लंबी रस्सी दूँगा। तब चांदनी ने अबू खान से कहा, नहीं, शुक्रिया, आप मुझे पहाड़ों में जाने दीजिए। तब अबू खान ने चांदनी से कहा कि ज़िद्दी प्राणी, क्या तुम्हें पता है कि वहाँ पर कितना खतरा है? पहाड़ियों पर एक डेंजरस, एक खतरनाक भेड़िया रहता है, वो तुम्हें खा जाएगा। अबू खान ने चांदनी को समझाने की पूरी कोशिश की, चांदनी को चेतावनी दी। तब चांदनी ने कहा कि भगवान ने मुझे एक जोड़ी सींग दिए हैं, मैं उस भेड़िए से लड़ूँगी। तब अबू खान ने चांदनी से कहा, भेड़िए से लड़ोगी? क्या तुम अपनी बहन कलुआ की कहानी भूल गई? वो सारी रात भेड़िए से लड़ी, पर सुबह तक मर गई। तब अबू खान ने पचासवीं बार कलुआ की कहानी सुनाई। लेकिन चांदनी ने फिर से एक बार यही कहा कि मुझे पहाड़ों पर जाना है। तब अबू खान बहुत नाराज़ हो गया, गुस्सा हो गया और उसने चांदनी से कहा कि तुम कहीं नहीं जा रही हो, अब से तुम एक छोटी झोपड़ी में रहोगी और यहाँ इस आँगन में ऐसे खुले में नहीं घूमोगी। अबू खान ने कहा, तुम एहसान फरामोश हो, लेकिन फिर भी भेड़िए से तुम्हारी जान को बचाना होगा। और अबू खान ने धक्का देकर चांदनी को एक छोटी सी झोपड़ी में भेज दिया और उस झोपड़ी का दरवाज़ा बंद कर दिया। लेकिन अबू खान उस झोपड़ी की एक छोटी सी खिड़की को बंद करना भूल गया और उसी रात चांदनी उस छोटी सी खिड़की से बाहर निकल गई और उसने अपनी आज़ादी पा ली।
इसके बाद यहाँ पर हमें ये तीन पॉइंट्स दिए गए हैं। पहला पॉइंट है कि चांदनी वापस पहाड़ियों पर चली गई और दूसरा पॉइंट है कि उसे पता था कि भेड़िया वही आसपास है और तीसरा पॉइंट है कि वह लड़ने के लिए तैयार थी। और इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि चांदनी पहाड़ियों में पहुँच गई थी और उसे ऐसा लग रहा था कि जो पहाड़ियाँ थी वो एक रो में कतार में खड़ी हुई थी और उसका स्वागत कर रही थी, ऐसा चांदनी को लग रहा था। और जैसे कोई बच्चा बहुत सालों के बाद अपने माता पिता से, अपने पेरेंट्स से मिलता है, ऐसा ही चांदनी महसूस कर रही थी जब वह पहाड़ियों में आई थी। वो जहाँ कहीं भी जाती थी, लंबी और ऊँची घास उसे गले लगाने के लिए उठती थी और उसके, उसको खुश करने के लिए फूल खिलते थे और हवाएँ उसके स्वागत में गीत गा रही थी। ये सब कितना अलग था उसके उस जीवन से जो उसने अबू खान के आँगन में बिताया, जो उसके लिए एक जेल की तरह था। और ये चांदनी के जीवन का सबसे खुशी से भरा दिन था जब वह पहाड़ियों पर आ गई थी। इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि उस दिन चांदनी पहाड़ के घास से भरे ढलान पर कई घंटों तक खेलती रही और वहाँ पर चांदनी को एक जंगली बकरियों का झुंड मिला और उन बकरियों ने चांदनी से कहा कि तुम भी हमारे ग्रुप में आ जाओ, लेकिन चांदनी ने नम्रता के साथ मना कर दिया। वह अपनी नई आज़ादी का मज़ा अकेले लेना चाहती थी। इसके बाद इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि उसके बाद सूरज पहाड़ियों के पीछे छुप गया, यानी कि रात का समय हो गया और घास पर, फूलों पर और पेड़ों पर अंधेरा छा गया और हवा का बहना बंद हो गया और हर तरफ़ एक सन्नाटा छा गया। बस एक अजीब सी आवाज़ झाड़ियों के पीछे से आ रही थी। और वह जो आवाज़ झाड़ियों में से आ रही थी, वह एक घुरघुराने जैसी आवाज़ थी। वह क्या था? यह आवाज़ अबू खान की तो नहीं थी और यह आवाज़ किसी बकरी की भी नहीं थी। तब चांदनी ने पहाड़ों में रहने वाले खतरनाक भेड़िए के बारे में सोचा और उसे डर लगने लगा। और इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि तब चांदनी ने यह सोचा कि क्या उसे अबू खान की झोपड़ी में, अबू खान के आँगन में वापस चले जाना चाहिए। उसने अपने आप से कहा, नहीं, एक खुले मैदान में मरना ज़्यादा बेहतर है एक छोटी सी झोपड़ी में जीने से।
और तब वह भेड़िया झाड़ियों से बाहर आ गया और लालची निगाहों से चांदनी को देखने लगा और अंधेरे में उस भेड़िए की आँखें जलते हुए कोयले के समान चमक रही थी। उसे कोई जल्दी नहीं थी। वो जानता था कि यह नई बकरी उसकी है, यानी कि उसे पता था कि अब मैं इस नई बकरी को खा जाऊँगा, मार डालूँगा। इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि भेड़िया और बकरी यानी कि चांदनी एक दूसरे के आमने सामने आ गए। भेड़िया काफ़ी बड़ा था और काफ़ी खतरनाक था और जो बकरी थी वो हेल्दी तो थी, स्वस्थ तो थी, पर छोटी थी, लेकिन छोटा कमज़ोर नहीं होता। चांदनी अपने पैरों पर डट कर खड़ी हो गई। उसने अपने सिर को थोड़ा सा झुकाया हुआ था और उसके सींग बाहर की तरफ़ निकले हुए थे और वह हिम्मत की, साहस की एक तस्वीर लग रही थी। वह एक बहादुर सिपाही की तरह लग रही थी जो एक धोखेबाज दुश्मन से लड़ने के लिए तैयार थी। और चांदनी ने सोचा कि मुझे एक अच्छा संघर्ष करना है, सफलता या असफलता, ये तो भाग्य की बात है। इसके बाद इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि लड़ाई शुरू हो गई और ये लड़ाई पूरी रात चली और चाँद जो इस लड़ाई को देख रहा था, उसका रंग हल्का पड़ने लगा और अचानक से वह बादलों के पीछे छुप गया और तारे भी एक एक करके गायब होने लगे और फिर पूरब में हल्की सी रोशनी दिखाई दी और दूर एक मस्जिद से प्रार्थना की आवाज़ सुनाई देने लगी, यानी कि अब सुबह होने वाली थी। और जब सुबह हुई तो चांदनी ज़मीन पर पड़ी हुई थी। वो पूरी तरह से खून में लथपथ थी और जो भेड़िया था वो थका हुआ था और उसे नींद आ रही थी और वह चांदनी को खाने के लिए तैयार हो रहा था। और वही पास में एक पेड़ था और उस पेड़ पर बहुत सारे पक्षी बैठे थे और वो इस बात पर चर्चा कर रहे थे कि इस लड़ाई का विजेता कौन है। तो एक पक्षी ने पूछा कि विजेता कौन है? तो ज़्यादातर पक्षियों ने कहा कि यकीनन भेड़िया ही विजेता है। लेकिन वहाँ पर एक बूढ़ा और बुद्धिमान पक्षी बैठा था और उसने कहा कि चांदनी विजेता है। और इस बुद्धिमान बूढ़े पक्षी ने पूरे विश्वास के साथ ये बात कही थी कि चांदनी विजेता है। I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.